आज Mahatma Gandhi की पुण्यतिथि है। इस मौके पर एक बार फिर हिंदू बनाम Hindutva का सियासी विवाद सामने आ गया। Rahul Gandhi ने Bapu को श्रद्धांजलि देते हुए लिखा कि एक हिंदुत्ववादी ने Mahatma Gandhi की हत्या की और सभी हिंदुत्ववादियों को लगता है कि Mahatma Gandhi नहीं रहे। Rahul Gandhi के इस tweet पर BJP ने कड़ी प्रतिक्रिया जताई है। शिवसेना ने Rahul Gandhi के बयान को लेकर कहा है कि असली हिंदुत्ववादी होता तो जिन्ना को गोली मारता। BJP प्रवक्ता Sambit Patra ने कहा है, Rahul Gandhi 2014 से पुराना रिकॉर्ड बजा रहे हैं, उन्हें हिंदुओं का अपमान करके खुशी मिलती है।
दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि Rahul Gandhi जी कहीं ना कहीं ये हिंदू बैशिंग करके एक सैडिस्टिक प्लेजर का अनुभव करते हैं। कहीं ना कहीं हिंदुओं के खिलाफ tweet करना, उनके खिलाफ बोलने से उनको एक परम आनंद की अनुभूति होती है। राहुल जी, आप जिस शिद्दत से, जिस परिश्रम से ये हिंदुओं के खिलाफ आप अनर्गल tweet करते रहते हैं, जिस परिश्रम और शिद्दत से, अगर उसके वन फोर्थ परिश्रम आप जमीन पे करें तो हो सकता है इन पांच राज्यों के चुनाव में कोई तीन चार सीट आपको कहीं से मिल जाए। You are only on Twitter and not on ground.
Rahul Gandhi के हिंदुत्ववादी वाले tweet पर शिवसेना के संजय राउत ने कहा है कि अगर कोई असली हिंदुत्ववादी होता तो बंटवारे के लिए जिम्मेदार जिन्ना को गोली मारता। पूरी दुनिया आज भी गांधी जी के निधन पर शोक मना रही है।
देखो, अगर हिंदुत्ववादी होता कोई असली तो जिन्ना को गोली मारता, गांधी को क्यों गोली मारता भाई? पाकिस्तान की जो मांग थी वो जिन्ना की मांग थी। अगर हिम्मत थी आप में, आप मर्द थे, अपने मर्दानगी थी किसी में, ऐसे लोगों में, तो मैं मानता हूं पाकिस्तान की मांग करने के बाद जिसने यह हिंसा फैलाई, पार्टीशन किया, उनको कोई जाकर गोली मारता, वो देशभक्ति का काम होता। गांधी जी को गोली मारना निशस्त्र एक फकीर को, मैं मानता हूं ये ठीक नहीं था।
Rahul Gandhi के इस बयान पर BJP ने कड़ी प्रतिक्रिया जताई है। BJP नेता राकेश सिन्हा ने कहा, Bapu की हत्या की कोशिश पहले भी हुई थी, फिर जवाहरलाल नेहरू ने उनकी सुरक्षा बढ़ाने की कोशिश की, क्यों नहीं की? देखिए,
इस बयान को किस नजरिए से आप देखते हैं सर?
देखिए, Rahul Gandhi की Hindutva की समझ और गांधी की जानकारी बहुत ही कम है और कमजोर है। Hindutva तो हिंदू समाज, संस्कृति, सभ्यता की आंतरिक और बाह्य चुनौतियों को सामना करने की एक रणनीति और विचार है।
लेकिन Rahul Gandhi जो जिस तरह से Hindutva को से नाथूराम गोडसे को जोड़ रहे हैं, उनका एकमात्र उद्देश्य ऐसा करके मुस्लिम वोट बैंक को आकर्षित करना है। उत्तर प्रदेश के चुनाव को देखते हुए वे ऐसी भाषा का प्रयोग करते हैं। जब जब चुनाव का समय आता है तो Rahul Gandhi को गोडसे याद आ जाता है। Rahul Gandhi Hindutva को असभ्य और अमर्यादित भाषा में परिभाषित करने लगते हैं और यही उनका एकमात्र उद्देश्य है।
सर, ये पहली बार नहीं है Hindutva को लेकर के Rahul Gandhi पहले भी कई बार बयान दे चुके हैं, इसका सियासी मायने क्या माने?
देखिए, Rahul Gandhi के पास न सामाजिक आधार है, न समर्थन है, न संगठन है, न कार्यकर्ता है, न विचार है। अब उनके पास एकमात्र रास्ता बचा है कि ध्रुवीकरण के द्वारा कांग्रेस की संजीवनी ढूंढना, जो वे कर रहे हैं। लेकिन Rahul Gandhi देश को यह भी जवाब दें कि नाथूराम गोडसे की हत्या से पूर्व, नाथूराम गोडसे द्वारा की गई हत्या से पूर्व 10 दिन पहले 20 जनवरी 1948 को Mahatma Gandhi की हत्या की कोशिश उनकी प्रार्थना सभा में दिल्ली में हुई थी। मदन लाल पाहवा गिरफ्तार हुआ, उसने सारी जानकारियां दी, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री के रूप में उनकी सुरक्षा को बढ़ाने का काम क्यों नहीं किया? जो जानकारी मिली उस पर सरकार ने क्या काम किया? तो क्या गांधी की हत्या नाथूराम गोडसे के द्वारा की गई थी या इसके पीछे कोई बड़ा षड्यंत्र काम कर रहा था गांधी को हटाने का? हत्या की जो जांच हुई है वो गोडसे केंद्रित हुई है। जितनी जांच होती है वो हत्यारा केंद्रित होने के साथ साथ परिस्थितियों पर भी केंद्रित होता है। परिस्थितियों को नजरअंदाज किया गया और हत्यारे को सामने रखकर जांच की गई। ये एक बड़ा सवाल देश के सामने है।